सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं IIT Bombay के बारे में। अब देखिए, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको हर चीज़ एक्सप्लेन करने वाला हूँ IIT Bombay के बारे में कि Fees स्ट्रक्चर किस तरह का है, प्लेसमेंट किस तरह की है, एडमिशन प्रोसीजर क्या है, क्या Cut offs रहती है, कितने रैंक्स पर आपका एडमिशन होता है किस कोर्स के अंदर, इसके अलावा infrastructure किस तरह का है, fest कैसे होते हैं, हर चीज़ के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। और आपको इस वीडियो के अंदर मतलब सच में काफ़ी ज़्यादा जानकारी मिलने वाली है IIT Bombay की। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपको वीडियो सही लगे तो। IIT Bombay, अब अलग-अलग इंस्टीट्यूशन जो होते हैं वो रैंकिंग करते हैं, जैसे कि एन आई आर एफ है, नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क, जो अलग-अलग College को रैंक करता है। इसके अलावा India टुडे भी रैंक करता है, और भी बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स हैं, काफ़ी सारे लोग हैं जो अलग-अलग College को रैंक करते हैं। कुछ College होते हैं जो आर्ट्स के अंदर बेस्ट होते हैं, कुछ College होते हैं जो कॉमर्स के अंदर बेस्ट है, कुछ साइंस के अंदर बेस्ट है। तो अगर कोई आपको ये कहे कि भाई सभी College को कंबाइन कर दो, सभी स्ट्रीम्स को कंबाइन कर दो, सभी रैंकिंग्स को कंबाइन कर दो और पास्ट ईयर के रिकॉर्ड्स को भी कंबाइन कर दो, और सब कुछ मिलाने के बाद अगर आपको सिर्फ एक College निकालना हो कि भाई नंबर वन College कौन सा है इन रियल सेंस, तो नो डाउट वो IIT Bombay ही होगा, सच में। और IIT Bombay जो है वो एस्टेब्लिश किया गया था 1958 के अंदर, और तब से लेकर अब तक जो IIT Bombay ने अपनी इमेज क्रिएट की है वो भाई बिल्कुल ही डिफरेंट लेवल पर है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि IIT Bombay के नोटेबल alumni कौन-कौन हैं। और देखिए, अ, मेरी जो प्रीवियस वीडियो थी इस चैनल पर वो सिर्फ और सिर्फ नोटेबल एलुमनाइज के बारे में ही है IIT Bombay के, जो बहुत ही लंबी लिस्ट है और बहुत ही डिटेल में मैंने एक्सप्लेन किया है उनके नोटेबल alumni को। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग शॉर्ट में ही बात करेंगे, लेकिन आपको एक आइडिया लग जाएगा कि भाई IIT Bombay से पढ़े हुए स्टूडेंट आज के टाइम पर किस तरह से दूसरे लोगों की लाइफस्टाइल को अफेक्ट कर रहे हैं, मतलब इन अ पॉजिटिव सेंस, राइट, <laughs> कि किस तरह से वो लोग जो है अपनी फील्ड के अंदर भाई आज के टाइम पर महारत हासिल कर चुके हैं जो IIT Bombay से पढ़े हुए स्टूडेंट हैं। और आप में से काफ़ी सारे लोग तो इनका नाम एक्चुअल में जानते भी होंगे, बट आपको शायद ये नहीं पता होगा कि ये भी IIT Bombay से ही है। तो चलिए बात करते हैं नोटेबल alumni की। सबसे पहले मनोहर पर्रिकर जी, जो तीन बार गोवा के सीएम रह चुके हैं। इसके अलावा हमारे जो, अ, डिफेंस मिनिस्टर थे वो भी, अ, मनोहर पर्रिकर जी रह चुके हैं, राइट। इसके अलावा नंदन नीलेकनी जी, जो कि को फाउंडर है इन्फोसिस के, और इन्फोसिस जो है आज के टाइम पर भाई टॉप फोर India की कंपनीज के अंदर है। इसके अलावा अगर हम बात करूँ जयराम रमेश, तो वो है राज्यसभा मेंबर। इसके अलावा Parag Agrawal, ex CEO of Twitter. अभी आपने देखा होगा इलोन मस्क जब ट्विटर, अ, जब उन्होंने लिया तो पराग अग्रवाल को उन्होंने फायर कर दिया था, और ये जो न्यूज़ थी पूरे वर्ल्ड की काफ़ी बड़ी न्यूज़ थी। जो पराग अग्रवाल है वो IIT Bombay के ही एक प्रोडक्ट है। इसके अलावा अगर हम बात करूँ तो फिर है भाविश अग्रवाल, जो, अ, को फाउंडर एंड सीईओ है ओला। आपने देखा होगा अक्सर जब आपको ऊबर के प्राइसेस काफ़ी महंगे लगते हैं तो आप सर्च करते हो ओला पे देख लेते हैं एक बार, तो वो जो ओला के को फाउंडर हैं वो हैं, अ, भाविश अग्रवाल। इसके अलावा डॉक्टर के सिवान, जो कि इसरो के चेयरमैन है, भाई इतनी बड़ी पोस्ट है, तो इसरो के जो चेयरमैन हैं डॉक्टर के सिवान, वो भी IIT Bombay से ही हैं। और आपने एक फोटो जरूर देखी होगी उनकी मोदी जी के साथ, तो वही है डॉक्टर के सिवान। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ सलिल पारिख, जो कि सीईओ है इन्फोसिस के, करंट टाइम पे, आज के टाइम पर सीईओ है जो इन्फोसिस के। इसके अलावा नित-, नितेश तिवारी है, जो कि फिल्म डायरेक्टर है, जिन्होंने काफ़ी सारी मूवीज़ डायरेक्ट की है, काफ़ी बढ़िया मूवीज़।
इसके अलावा भारत देसाई है जो कि अमेरिकन बिलियनियर है एंड को फाउंडर है सिंटेल के। इसके अलावा फिर कंवल रेखी है जो कि इंडियन अमेरिकन बिजनेसमैन है। इसके अलावा डी उदय कुमार, ये जो डी उदय कुमार है इन्होंने भाई काफ़ी बड़ा एक कारनामा किया है और वो ये है कि जो आप आज के टाइम पर हमारे इंडियन करेंसी के ऊपर रुपी का साइन देखते हो, सिंबल देखते हो, जो हमारा नया रुपी सिंबल है वो इन्होंने ही इन्वेंट किया है, वो इन्होंने ही डिस्कवर किया है, इन्होंने ही बनाया है मतलब, ठीक है। और इन्होंने IIT Bombay से डिज़ाइनिंग ही की थी, तो ये आप देख सकते हो यार ये लोग भी IIT Bombay से ही हैं, ठीक है। इसके अलावा के एस दास गुप्ता है जो कि साइंटिस्ट है, सैटेलाइट कम्युनिकेशन में स्पेशलिटी है उनकी। तो इस तरह के काफ़ी सारे नाम है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि आप अगर सर्च करोगे गूगल पर भी आपको बहुत सारे अलग अलग एलुमनाइज मिलेंगे और उसके अंदर ज़्यादातर आपको देखो जैसे कि साइंटिस्ट हैं, स्कॉलर्स हैं, रिसर्चर्स हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, सीईओज हैं, मल्टीपल आईएएस हैं या फिर मिनिस्ट्रीज़ के अंदर आज के टाइम पर है, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के अंदर है, राइटर्स हैं। तो काफ़ी सारे लोग भाई इस तरह के आपको देखने को मिलेंगे IIT Bombay से। मैंने तो आपको सिर्फ एक छोटी सी लिस्ट बताई है। अब जब आप इन नामों को सुनते हो तो आपको पता चलता है कि यार अगर ये सभी लोग एक ही College से निकले तो भाई वो College ज़रूर ज़रूर महान होगा, है ना? <laughs> राइट। चलिए बात करते हैं कि भाई IIT Bombay कौन कौन से कोर्सेज आपको ऑफर करता है। अब मैं उनकी वेबसाइट आपको ओपन करके दिखाऊंगा और एक्जैक्टली हम देखने वाले हैं कि भाई आपको अंडर ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर आपको पीएचडी लेवल पर कितने सारे जो प्रोग्राम्स हैं वो आपको IIT Bombay के अंदर देखने को मिलते हैं। सो, अभी मैंने यहाँ पर IIT Bombay की वेबसाइट ओपन की और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन कौन से कोर्सेज आप कर सकते हैं। अंडर ग्रेजुएशन है, पोस्ट ग्रेजुएशन है एंड पीएचडी है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अंडर ग्रेजुएशन की। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे देखो यहाँ पर सारे के सारे कोर्सेज आ गए हैं। आप बीटेक कर सकते हो, आप ड्यूअल डिग्री कर सकते हैं बीटेक प्लस एमटेक की, इसके अलावा बीएससी कर सकते हैं, इसके अलावा बैचलर इन डिज़ाइन कर सकते हैं, राइट। तो अगर आप बीटेक पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर सारी स्पेशलाइजेशन आ जाएंगी। तो अगर आप बीटेक करें तो एरोस्पेस इंजीनियरिंग है, केमिकल इंजीनियरिंग है, सिविल इंजीनियरिंग आप कर सकते हो, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग आप कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, मैकेनिकल है, इसके अलावा metallurgical engineering and material science है, इसके अलावा इंजीनियरिंग फिजिक्स है, राइट। तो ये आप कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए अगर मान लीजिए आपका मन है आपको ड्यूअल डिग्री करनी है तो ड्यूअल डिग्री जो है यहाँ पर भी काफ़ी सारे स्पेशलाइजेशन है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है Bachelor of Technology in Electrical Engineering and Master of Technology in Electrical Engineering with specialization in Communication and Signal Processing। तो ये आप कर सकते हो। बाकी और भी स्पेशलाइजेशन है वो भी आप देख सकते हो यहाँ पर आपकी ड्यूअल डिग्री के लिए। इसके अलावा देखिए फिर आप मान लीजिए बीएससी अगर आप करें तो केमिस्ट्री है, इकोनॉमिक्स है, मैथमेटिक्स है, वो आप कर सकते हो यहाँ से। इसके बाद हम लोग बात करते हैं अंडर ग्रेजुएशन के बाद हमारे पोस्ट ग्रेजुएशन की। तो पोस्ट ग्रेजुएशन की जहाँ तक बात है तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आप कौन कौन सी डिग्रीज कर सकते हो। आप एम टेक कर रहे हैं या फिर मान लीजिए आप एम टेक प्लस पीएचडी कर रहे हैं, इसके अलावा आप मास्टर इन डिज़ाइन है, एम बी ए भी आप यहाँ से कर सकते हैं एंड एम बी ए एग्जीक्यूटिव भी कर सकते हैं। एग्जीक्यूटिव का बेसिकली मतलब ये होता है कि मान लीजिए आपके पास वर्क एक्स है, वर्क एक्सपीरियंस है, तो आप एक साल की एम बी ए कर सकते हो, राइट। इसके अलावा और भी कोर्सेज आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए कौन कौन से एग्जाम्स के थ्रू आप क्या क्या कर सकते हैं। तो आपको गेट का एग्जाम देना है अगर आप एमटेक करना चाहते हैं तो बेसिकली गेट का एग्जाम आप चार साल की डिग्री के बाद दे सकते हो, चाहे आपने बीटेक की हो या फिर आपने मान लीजिए B S C plus M S C की है, एम एस सी के बाद भी आप गेट का एग्जाम दे सकते हैं। तो गेट का एग्जाम देकर के आप एमटेक के अंदर एडमिशन ले सकते हैं IITs के अंदर।
इसके अलावा आप सीड का एग्जाम दे सकते हैं आपके डिज़ाइन के लिए, मैट का एग्जाम दे सकते हैं, इसके अलावा आप जैम का एग्जाम दे सकते हैं। जैम का जो एग्जाम होता है बेसिकली वो एमएससी के लिए होता है। मान लीजिए आपने कहीं से भी बीएससी की है, जैसे दिल्ली university से आपने बीएससी कर ली है या फिर कहीं से भी की है, तो उसके बाद आप जैम का एग्जाम दे करके आप IITs के अंदर जा सकते हो और एमएससी अपनी कर सकते हैं। तो ये बेसिकली आपका जैम का एग्जाम होता है। फिर अगर आप एमबीए करना चाहते हो, मैनेजमेंट में जाना चाहते हो, आप कैट का एग्जाम दे सकते हो, राइट। कैट, कैट के एग्जाम से आपका एमबीए के अंदर एडमिशन हो जाएगा। तो ये एग्जाम से आपके पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए। इसके बाद हम बात करते हैं रिसर्च में। तो रिसर्च में आप देख सकते हो यहाँ पर आपके पास काफ़ी सारी अलग अलग स्पेशलाइजेशन रिसर्च के अंदर भी, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एक बार, अगर आप करना चाहते हैं इनमें से कोई भी तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपके काफ़ी ज़्यादा काम आ सकता है, राइट। तो ये सारी की सारी स्पेशलाइजेशन है, आप एक बार देख सकते हो यहाँ पर। बाकी अब चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ आगे और देखते हैं IIT Bombay के बारे में।
सो, अभी आपने देख लिया होगा कि यार कितने सारे जो प्रोग्राम्स हैं, कितने सारे जो कोर्सेज है वो IIT Bombay आपको ऑफर कर रहा है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं एडमिशन प्रोसीजर की। तो मैं यहाँ पर अंडर ग्रेजुएशन के एडमिशन प्रोसीजर की आपको बात बताने वाला हूँ, जो कि बीटेक के लिए स्पेशली आपका हो रहा है या फिर आपकी डुअल डिग्री वगैरह के लिए। तो देखिए यहाँ पर बेसिकली क्या होता है कि आपके तीन स्टेप्स के अंदर एडमिशन होता है। आपको पता है यार IIT के अंदर, जिसके अंदर आपका JEE mains है, JEE advance है, उसके बाद आपकी काउंसलिंग होती है। वैसे तो दो ही है, लेकिन इसके अंदर मैंने काउंसलिंग भी ऐड कर दिया है, ठीक है। तो JEE mains आपको देना होता है, फिर JEE advance आपको देना होता है, then उसके बाद आपकी काउंसलिंग होती है, रैंक्स आपके आ जाते हैं और उसके बेसिस पर आपको पता चलता है कि आपको कौन सा IIT यहाँ पर मिल रहा है। मैं थोड़ा सा डिटेल में आपको बता देता हूँ। बेसिकली जो, जो आपका मेंस का एग्जाम होता है वो होता है आपका 300 मार्क्स का, physics chemistry and maths 100 marks each and 75 जो आपको क्वेश्चन है वो देखने को मिलते हैं, 25 question from each subject, right. तो आपको ये देखने को मिलता है। इसके अलावा देखिए अगर मैं बात करूँ 2022 के अंदर तो ग्यारह लाख छब्बीस हज़ार स्टूडेंट्स ने मेन्स के लिए रजिस्टर किया था और जिसके अंदर से पहले ढाई लाख स्टूडेंट होते हैं वो अपना एडवांस दे पाते हैं, बाकी स्टूडेंट्स वहाँ वहीं पर एलिमिनेट कर दिए जाते हैं। तो आप एडवांस देते हो और JEE advance के अंदर बेसिकली कोई भी एक स्पेसिफिक मार्किंग स्कीम नहीं है, कोई भी स्पेसिफिक कहीं से क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, तो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट आपका JEE advance का एग्जाम होता है। और आप ये देखो कि India के अंदर सबसे डिफिकल्ट एग्जाम्स कौन से हैं, तो उसके अंदर JEE advance जो है वो भी उसके अंदर ज़रूर ज़रूर आएगा। तो आपने JEE mains दिया, आपने JEE advance दिया, फिर आपकी काउंसलिंग होती है, जोसा की काउंसलिंग होती है, उसके अंदर आपको अपनी प्रायोरिटी सेट करनी होती है College एंड कोर्सेज की, आपने सारी प्रायोरिटी सेट कर दी, आपके रैंक्स आ जाते हैं और रैंक्स के बेसिस पर आपका एडमिशन होता है, किस College के अंदर किस कोर्स के अंदर आपका एडमिशन होता है। अगर आपको मान लीजिए आप टॉप रैंकर हैं तभी जाकर के आपको जो IIT Bombay है वो आपको मिलता है। अब मैं आपको थोड़ी सी Cut offs भी दिखाने वाला हूँ भाई IIT Bombay की अलग अलग स्ट्रीम्स के लिए, तो वो Cut offs भी आप देखिएगा और आपको एक आइडिया लग जाएगा। तो अभी हम चलते हैं Cut offs की तरफ।
सो, यहाँ पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ IIT Bombay की कट ऑफ कि भाई IIT Bombay के अंदर अगर आपको किसी भी प्रोग्राम के अंदर एडमिशन लेना है और आप किस कास्ट कैटेगरी से है, रिजर्वेशन आपके पास है या फिर नहीं है, तो आपको कितने रैंक्स चाहिए होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले लिखा हुआ है एरोस्पेस इंजीनियरिंग फोर ईयर्स की अगर आपको बीटेक करनी है, अगर आप जनरल से हैं तो ईयर 2022 की यानी 2022 की जो कट ऑफ थी वो आपकी ओपन हुई थी 1071 रैंक से एंड क्लोज हुई थी 2025 रैंक पर, राइट। इसके साथ साथ आप देख सकते हो जनरल पीडब्ल्यू की पीडब्ल्यूडी की फिफ्टी फोर पर ओपन हुई एंड फिफ्टी फोर पर ये क्लोज हो गई। इसके अलावा देखो यहाँ पर क्या होता है कि बेसिकली जितने भी आपकी अलग अलग रिजर्वेशन होते हैं उनकी आपकी अलग अलग रैंक्स होती हैं, ठीक है। तो उसके बेसिस पर है। अब मान लीजिए जैसे कि कोई ऐसी कैंडिडेट है तो ऐसी कैंडिडेट की 26 से ओपन हुई एंड 543 पर यहाँ पर क्लोज हो गई थी। इसी तरह से मान लीजिए अगर आप बात करोगे एरोस्पेस इंजीनियरिंग के अलावा किसी कोर्स की, तो हम लोग नीचे आ जाते हैं और यहाँ पर हम लोग केमिकल इंजीनियरिंग पे आ जाते हैं। केमिकल इंजीनियरिंग के फोर फोर ईयर्स की बीटेक है आपकी और यहाँ पर आप देख सकते हो जनरल के लिए 440 पे ओपन हुई होती है एंड 1679 रैंक पे यहाँ पर क्लोज हो जाती है, राइट।
इसी तरह से अगर मैं और नीचे आऊँ तो यहाँ पर आप देख पा रहे होगे ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर है, तो यहाँ पर 565 पे ओपन हुई थी केमिकल इंजीनियरिंग की एंड 1000 पे यहाँ पर क्लोज हो जाती है। इसी तरह से मान लीजिए केमिकल इंजीनियरिंग के अलावा हम लोग हम किसी की देखते हैं, और हाँ यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि मान लीजिए केमिकल इंजीनियरिंग कोई एस टी स्टूडेंट करना चाहता है तो 842 पे यहाँ पे ओपन होकर के 1050 पर क्लोज हो रही है। और सभी कैटेगरीज की अपनी अलग अलग रैंक्स होती हैं तो उसके हिसाब से। अब मान लीजिए अगर हम आ जाते हैं सिविल इंजीनियरिंग पर, तो सिविल इंजीनियरिंग पर आप देख सकते हो, अगर मैं बात करूँ एससी की, यहाँ पर है सिविल इंजीनियरिंग की एससी के लिए तो ओपन हुई थर्टी पर एंड क्लोज हो गई थी वो फाइव सेवेंटी सेवन पर, राइट। इसी तरह से मान लीजिए अगर आप बात करोगे जनरल की तो सेवन फोर्टी सेवन पे ओपन हुई थी एंड टू सेवन एट टू पे क्लोज हो गई है। बहुत सारे स्टूडेंट सोचते हैं कि ये तो जनरल के तो काफ़ी ज़्यादा रैंक्स गई हुई हैं, तो इसमें ऐसा होता है बेसिकली कि जनरल का मतलब होता है कॉमन, जिसके अंदर कोई भी स्टूडेंट जा सकता है। तो जनरल का मतलब कोई ऐसा नहीं होता कि कोई कास्ट कैटेगरी है, जनरल का मतलब कॉमन है जिसके अंदर कोई भी एडमिशन ले सकता है, चाहे किसी आप रिजर्वेशन से बिलोंग करते हो तो भी आप जनरल में भी ले सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर है। तो इसके अलावा अगर आप देखोगे कंप्यूटर साइंस की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्यूटर साइंस आ गया है। कंप्यूटर साइंस की अगर आप बात करोगे तो ऑल India रैंक वन यहाँ से ओपन हुई थी, रैंक वन से ओपन हुई थी एंड रैंक सिक्सटी सिक्सटी थ्री पे तो जनरल की बंद भी हो गई है। <laughs> इसके साथ साथ आप जनरल पीडब्ल्यू की देख सकते हैं, वन वन पर, पर ही ओपन एंड क्लोज हुई है। ई डब्ल्यू एस की अगर आप देखोगे थ्री एंड सिक्स पर ही क्लोज हो गई है, राइट। इसके अलावा E W S P W D की अगर आप देखोगे तो वन वन पे ही है। तो इतनी भाई कम रैंक आपको चाहिए अगर आपको मान लीजिए कंप्यूटर साइंस ऑनर्स करना है IIT Bombay से, तो तो मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा डिमांडिंग जो कोर्स है शायद वो कंप्यूटर साइंस ही होगा वहाँ का। तो इस तरह से आपको काफ़ी अलग तरह की रैंकिंग्स यहाँ पे देखने को मिल रही है। बाकी आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, आपको एक परफेक्ट आइडिया लग जाएगा।
सो, आपने IIT Bombay की कट ऑफ देखी ली होगी, तो इस तरह की जो कट ऑफ है आपको IIT Bombay के अंदर देखने को मिलती है। और इसके साथ साथ मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि जब JEE mains आप देते हो तो आप एलिजिबल हो जाते हो एन के लिए, ट्रिपल आई के लिए, और जब आप एडवांस देते हो तो उसके बाद ही आप आई के लिए एलिजिबल होते हो। चलिए बात करते हैं हम लोग अपने Fees स्ट्रक्चर के बारे में। तो अगर मैं आपको IIT Bombay का Fees स्ट्रक्चर बताऊं तो पहले काफ़ी कम Fees थी, लेकिन कुछ सालों पहले ही IIT की Fees थोड़ी सी बढ़ा दी गई है। तो अभी आपको एक सेमेस्टर की जो Fees है, चाहे फिर आप बीटेक कर रहे हो, डुअल डिग्री आप कर रहे हो, कोई भी आप कोर्स कर रहे हो मोस्टली, तो सभी कोर्सेज के अंदर यूजी के अंदर आपको जो Fees स्ट्रक्चर देखने को मिलने वाला है वो आपका Fees स्ट्रक्चर एक साल का होगा एक लाख चार हज़ार आठ सौ पचास रुपये, जो कि उनकी वेबसाइट पर मैंशन है कि भाई एक सेमेस्टर के अंदर आपको एक लाख और चार हज़ार रुपये जो है आपको Fees आपको देनी पड़ेगी। यानी कि अगर आप पूरे एक साल की Fees देखोगे तो आपकी ऑलमोस्ट टू लाख प्लस जो आपकी Fees है वो आपकी हो जाएगी। और इसके अंदर आप देख सकते हो क्या क्या चीज़ें मैंशन है। इसके अंदर लिखा हुआ है भाई एक लाख आपकी ट्यूशन Fees हो गई, इसके अलावा ग्यारह सौ पचास रुपये आपकी एग्जामिनेशन Fees है, एट फिफ्टी रुपीज़ आपकी रजिस्ट्रेशन Fees है, इसके अलावा आपकी सिक्स हंड्रेड स्टूडेंट फंड है, इसके अलावा आपका टू फिफ्टी रुपीज़ जो है स्टूडेंट एक्सीडेंट इंश्योरेंस है। तो इस तरह से मिलाकर आपकी जो Fees है वो यहाँ पर ये बन जाती है। पहले Fees काफ़ी कम थी, लेकिन अभी कुछ साल पहले IIT की जो Fees है वो यहाँ पर बढ़ा दी गई है। तो इस तरह से आपके दो लाख रुपये आपके लगभग एक साल के लगने वाले हैं, राइट। अगर आप चार साल की अपनी डिग्री कर रहे हो तो आप मल्टीप्लाई कर सकते हो कितने रुपए में आपकी जो पूरी की पूरी डिग्री है वो होने वाली है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं आई के placements की। अब देखिए अगर मैं IIT की placements की बात करूं तो भाई नो डाउट जैसे कि आई हो गए या फिर IIT इनकी प्लेसमेंट बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होती है। और किस किस स्ट्रीम के लिए प्लेसमेंट काफ़ी बढ़िया है वो मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए यहाँ पर जो आपको प्लेसमेंट देखने को मिली है इस बार, मतलब लास्ट ईयर जो थी वो हाईएस्ट डोमेस्टिक पैकेज जो था वो था वन पॉइंट
एट करोड़ पैकेज, यानी कि भाई हाईएस्ट डोमेस्टिक है, India के अंदर ही है। अगर मैं हाईएस्ट इंटरनेशनल की बात करूं जो कि हाईएस्ट इंटरनेशनल सीटीसी था वो था 2.1 करोड़ का पैकेज। तो इस तरह से आपको पैकेज देखने को मिले। अभी मैं आपको बहुत डिटेल में आपको एक बार प्लेसमेंट दिखा देता हूँ लास्ट ईयर की, ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि जो स्ट्रीम आप करना चाहते हो उस स्ट्रीम के लिए कितनी प्लेसमेंट वहाँ पर लगी, कितने स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया, उसमें से कितने सेलेक्ट होते हैं और कितनी प्लेसमेंट परसेंटेज आपको मिलती है उस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर। तो सारी डिटेल्स आपको एक बार यहाँ पर स्क्रीन पर दिख जाएंगी।
सो, अगर आप IIT Bombay की प्लेसमेंट देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं total number of companies offer jobs 332, यानी कि 332 कंपनीज ने जॉब ऑफर की ऑफर दिया। इसके अलावा कुछ और नंबर्स यहाँ पर लिखे हुए हैं। और इंटरनेशनल जॉब ऑफर्स की जहाँ तक आप बात करोगे तो यहाँ पर आपको इंटरनेशनल जॉब ऑफर्स 66 आए। अब हम बात करते हैं पैकेजेस की, तो हाईएस्ट डोमेस्टिक पैकेज जो था सीटीसी यानी कि कॉस्ट टू कंपनी, वो था आपका I N R one point eight C R, यानी कि आपकी जो सीटीसी होती है बेसिकली वो आपकी रियल सैलरी नहीं होती है, उसके अंदर आपकी कॉस्ट टू कंपनी होती है, यानी कि एक कंपनी सैलरी प्लस जो फैसिलिटीज़ किसी भी एम्प्लॉय को देती है वो सीटीसी के अंदर काउंट किया जाता है। तो लेकिन फिर भी one point eight C R C T C भाई बहुत ही ज़्यादा बढ़िया पैकेज है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो हाईएस्ट इंटरनेशनल सैलरी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर है 2.1 सी आर, तो भाई बहुत ही ज़्यादा बेहतर है, बहुत ही ज़्यादा। अगर आप आई एम्स की भी कंपेयर करेंगे तो थोड़ी सी ज़्यादा ही आपको यहाँ पर मिल रही है आई एम्स के कंपैरिजन में भी, राइट। और देखिए यहाँ पर आप लिखा हुआ है कि टॉप रिक्रूटर्स किस किस सेक्टर से थे, तो इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी से टॉप रिक्रूटर्स इनके थे। अब मैं आपको यहाँ पर अलग अलग और भी डिस्ट्रीब्यूशन दिखाने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले आप देख लीजिए कि रिक्रूटर्स की प्रोफाइल किस तरह की है। तो देखिए इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी सेक्टर से भी है, राइट, यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके अलावा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर सेक्टर से भी है, इसके अलावा कंसल्टिंग से भी है, फाइनेंस से भी है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट से भी है, स्टार्टअप कंपनीज भी आई है। बहुत बार क्या होता है कि स्टार्टअप्स जो होते हैं वो भी आई आई टी को हायर करना चाहते हैं, राइट। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होगे कि कंसल्टिंग कंसल्टिंग के अंदर नंबर ऑफ ऑफर्स थे 145 एंड नंबर ऑफ कंपनीज थी 31। इसी तरह से एजुकेशन सेक्टर के अंदर आप देख सकते हो कि भाई नंबर ऑफ ऑफर्स थे 29 एंड कंपनीज थी 9, यानी कि 9 कंपनीज ने उनतीस ऑफर दिए, ठीक है। इसके अलावा देखिए इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी अगर आप देखोगे तो 87 कंपनीज ने 434 ऑफर दिए। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो ऑफर्स हैं वो आपको इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के अंदर ही देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा फाइनेंस है, IT है, ये भी सब भी आप देख सकते हो, तो आपको एक आइडिया लग जाएगा, राइट। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स कहाँ कहाँ पर गए हैं। कंसल्टिंग के अंदर टेन परसेंट है, एजुकेशन के अंदर टू परसेंट है। एजुकेशन फॉर एग्जांपल जैसे बाईजूस हो गया, अनअकैडमी हो गई, वो वो सब हो सकता है। इसके अलावा और भी कंपनीज हो सकती हैं। इसके अलावा देखिए इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के अंदर आप देख सकते हो थर्टी परसेंट, सबसे ज़्यादा बड़ा नंबर जो है IT sector के अंदर ही है, इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी के अंदर। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो फाइनेंस के अंदर फोर्टीन परसेंट हो गया। इसके अलावा IT software के अंदर ट्वेंटी सिक्स परसेंट है, पब्लिक सेक्टर एंड अंडरटेकिंग के अंदर जीरो परसेंट, मतलब फिर लिखा ही क्यों है यहाँ पे, मुझे समझ नहीं आ रहा, फिर लिख, लिखना ही नहीं चाहिए था आपको, जीरो परसेंट ही अगर तो। Anyway so research and development के अंदर फोर परसेंट है, इसके अलावा सर्विस के अंदर वन परसेंट है एंड अदर्स के अंदर थर्टीन परसेंट है। तो इस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन है। इसके अलावा देखिए मैं आपको एक चीज़ दिखाने वाला हूँ कि भाई किस किस कोर्स से स्टूडेंट्स कहाँ कहाँ पर जाते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी स्टूडेंट्स के लिए जो भी टारगेट कर रहे हैं।
तो देखिए बैचलर ऑफ डिज़ाइन के अंदर रजिस्टर्ड 19 स्टूडेंट्स थे, पार्टिसिपेट 17 स्टूडेंट्स ने किया, दो स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट नहीं किया, और उसके अंदर से जिनकी जॉब लगी, जो प्लेस हुए वो थे ट्वेल्व स्टूडेंट, तो प्लेसमेंट परसेंटेज 71% है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो यहाँ पर फिर आप देखते हो बैचलर ऑफ साइंस के अंदर 50 स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया, पार्टिसिपेट 43 ने किया, प्लेस 35 हुए, 81 की परसेंटेज यहाँ पर आ गई है। इसके अलावा अगर हम बात करूँ बीटेक की, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा बीटेक और जो डुअल डिग्री है बीटेक प्लस एमटेक, वहाँ पर सबसे ज़्यादा प्लेसमेंट परसेंटेज भी है और सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स ने अप्लाई भी किया है। तो आप देख सकते हो रजिस्टर किया फाइव सिक्स फिफ्टी सेवन ने, पार्टिसिपेट किया फाइव सिक्सटी सिक्स ने, एंड यहाँ पर जो प्लेस हुए हैं वो है five forty four student, placement percentage यहाँ पर नाइन्टी सिक्स आ गई है। इसके अलावा डिजाइनिंग का अगर आप ड्यूअल डिग्री का देखोगे तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट है, लेकिन बहुत ही कम है कि दस बच्चों ने तो भाई सिर्फ अप्लाई किया है और छः बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है, छः के छः सेलेक्ट हो गए हैं, तो हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट रेशो आ गई है यहाँ पर। लेकिन बात यह है कि कितने ज़्यादा स्टूडेंट अप्लाई करें, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे ड्यूअल डिग्री के अंदर बीटेक प्लस एमटेक तो दो सौ छः स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है, पार्टिसिपेट वन एटी एट ने किया, फिर उसके बाद और उसके बाद प्लेस हुए one one eighty four, ninety eight percent की प्लेसमेंट परसेंटेज। तो बीटेक के अंदर एंड जो डुअल डिग्री है बीटेक प्लस एमटेक, उसके अंदर प्लेसमेंट काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसके अलावा पीएचडी अगर आप देखोगे तो फोर्टी फाइव परसेंट की है। इसके अलावा एमएससी अगर आप देखोगे तो सेवेंटी नाइन परसेंट है, राइट। तो यहाँ पर प्लेसमेंट परसेंटेज काफ़ी कम हो जाती है, बट हाँ अंडर ग्रेजुएशन के लिए, बीटेक के लिए और डुअल डिग्री के लिए काफ़ी बढ़िया यहाँ पर प्लेसमेंट परसेंटेज है। बाकी चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ।
सो, अभी आपको यहाँ पर प्लेसमेंट की सारी सारी परसेंटेजेस या फिर कितनी प्लेसमेंट गई, किस सेक्टर के अंदर स्टूडेंट्स गए, सब चीज़ें आपको पता चल चुकी है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं आपके fest एंड exposure के बारे में। तो देखिए भाई exposure जो है भाई IIT के अंदर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होता है। इतने सारे स्पीकर सेशंस होते हैं, इतने बढ़िया बढ़िया लोग वहाँ पर आते हैं स्पीकर सेशन लेने के लिए। आप उनको सुन सकते हो, उनसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, उनसे बात कर सकते हो। हर तरह की जो चीज़ है भाई आप उनके साथ, मतलब हर तरह की नहीं, कुछ लिमिटेड चीज़ें आप उनके साथ पूछ सकते हो, <laughs> राइट। तो वो सब स्पीकर सेशंस होते हैं, काफ़ी सारे इवेंट्स होते हैं, काफ़ी बढ़िया एनवायरनमेंट होता है, exposure काफ़ी बढ़िया होता है। चाहे भाई आप डांसिंग के अंदर इंटरेस्टेड हो, सिंगिंग के अंदर इंटरेस्टेड हो, जो भी आप करना चाहते हो, सारी सोसाइटीज़ आपको वहाँ पर मिल जाती है। एंड इसके अलावा देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स का एक मिसकंसेप्शन होता है कि भाई जब आप टॉप College के अंदर पढ़ने के लिए जाओगे तो वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई होगी। तो नो डाउट यार पढ़ाई तो बहुत ही ज़्यादा होती है। जितने भी स्टूडेंट्स हैं, मैं उनसे बात भी की, मैं वैसे IIT Delhi पर गया भी, उनके fest के अंदर कवर भी किया है मैंने। तो जितने भी स्टूडेंट से बात की है यही लगा कि भाई पढ़ाई तो आपकी होती होती है, लेकिन जो आपको exposure मिलता है, जो आप इंजॉय करते हो उस College के अंदर, वो भाई बहुत ही अलग लेवल पर होता है। जितना बढ़िया College होगा उतनी ही बढ़िया College लाइफ आपकी होने वाली है। तो इस तरह से काफ़ी सारे इवेंट्स होते हैं। एंड इसके अलावा अगर मैं उनके fest की बात करूँ तो यहाँ पर दो fest आपको देखने को मिलते हैं। कल्चरल fest होता है, इसका नाम है मूड इंडिगो, एंड इसके साथ साथ उनका एक टेक fest होता है, तो टेक fest भी आप अटेंड कर सकते हो, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता है भाई। टेक fest के अंदर काफ़ी सारे एग्जीबिशंस होते हैं, काफ़ी सारे कॉम्पिटिशन्स होते हैं, जहाँ पर लोग अपने रोबोट्स बनाते हैं, अपने भाई ड्रोन्स बनाते हैं, अलग अलग मशीन्स बनाते हैं। तो इस तरह का टेक fest होता है और बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होता है। उनकी जो ऑफिशियल यूट्यूब पेज है टेक fest का, वो भी आप देख सकते हैं, उन पर काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ अपलोडेड हैं, तो काफ़ी बढ़िया आपको लगने वाला है। इसके अलावा अगर हम बात करूं infrastructure की, तो भाई infrastructure के अंदर भी नो डाउट बहुत ही एवन क्लास आपको infrastructure देखने को मिलता है, जिसके अंदर उनकी एक मेन बिल्डिंग है जो काफ़ी ज़्यादा शानदार है। इसके अलावा आपको लेक्चर हॉल देखने को मिलेगा, लेक्चर ऑडिटोरियम आपको देखने को मिलेगा, लाइब्रेरी है भाई जिसके अंदर सिटिंग जो एरिया है वो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और काफ़ी ज़्यादा शानदार है, जो आपको
अक्सर बहुत महंगी प्राइवेट universities के अंदर देखने को मिलता है, वैसा ही आपको जो लाइब्रेरी एरिया है वो आपको देखने को मिलेगा, सिटिंग एरिया। इसके अलावा फिर आपको हॉस्टल्स मिलते हैं, उसके अंदर कुछ पुराने हॉस्टल्स हैं, कुछ नए हॉस्टल्स हैं, लगभग सत्रह अठारह के आसपास आपको हॉस्टल्स देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ स्पोर्ट्स फैसिलिटी की, तो भाई ऐसा कोई स्पोर्ट्स नहीं है जो आपको IIT Bombay में देख, ना देखने को मिले। जैसे कि वॉलीबॉल आप खेल रहे हो, वॉलीबॉल कोर्ट है, बास्केटबॉल कोर्ट है, टेनिस कोर्ट है, इसके अलावा टेबल टेनिस के लिए कोर्ट है, उसके अंदर काफ़ी सारे टेबल्स रखे हुए आप खेल सकते हो। इसके अलावा फिर क्रिकेट है, फुटबॉल है, खो खो तक का यहाँ पर कोर्ट दिया गया है, खो खो कोर्ट भी है यहाँ पर अगर आपको खेलना है तो। इसके अलावा इंडोर क्रिकेट प्रैक्टिस है, वहाँ पे नेट लगे हुए हैं, आप प्रैक्टिस कर सकते हो। बैडमिंटन कोर्ट है, इसके अलावा स्विमिंग पूल है, स्क्वैश कोर्ट तक है, क्योंकि देखिए स्क्वैश कोर्ट जो है भाई काफ़ी सारे College के अंदर नहीं होता, लेकिन यहाँ पर है। इसके अलावा पूल टेबल भी आपको मिल जाएगी, आपको पूल खेलना है तो। इस तरह से जो काफ़ी सारे स्पोर्ट्स है वहाँ पर आपको सारे सारे ऑलमोस्ट मिल ही जाते हैं। तो इस तरह से आपको जो सारा का सारा exposure है, जो fest का exposure है या फिर आपको जो infrastructure है, इस तरह का आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। नो डाउट यार जो IIT Bombay है बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है, लेकिन एडमिशन होना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो मेहनत करते हैं हर साल और उसमें से कुछ ही आप बोल सकते हो या कुछ ही स्टूडेंट्स सेलेक्ट हो पाते हैं। तो ये था पूरा IIT Bombay के बारे में। अगर आपको वीडियो सही लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय एंड टाटा।